अक्सर हम लोग एक कहावत सुना करते थे कि गांव बसा नहीं है और भिखारी आकर हाजिर है। ठीक इसी तरह से jac board ने आप लोगों के लिए करके दिखाया है। यानी आप लोगों को क्लास अभी स्टार्ट नहीं हुई है और jac board ने आप लोगों का एग्जाम शेड्यूल पूरी की पूरी जारी कर दिया है जनवरी तक। मेरे दोस्तों, ये आप लोगों का जो एग्जाम शेड्यूल है ना, बिल्कुल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सारा स्टूडेंट्स को ये एग्जाम अटेंड करना चाहिए। अब ये एग्जाम जो होती है ना, पूरे झारखंड में होती है, यानी एक डिस्ट्रिक्ट पे नहीं। आप सोचेंगे सिर्फ धनबाद डिस्ट्रिक्ट पे हो रही है, सिर्फ गिरिडीह डिस्ट्रिक्ट पे हो रही है, सिर्फ रांची में हो रही है, ऐसा नहीं है। ये एग्जाम जो है ऑल ओवर झारखंड में होती है। यानी जिस तरह से आप लोगों का फाइनल एग्जाम होती है, जिस तरह से आप लोगों का हाफ ईयरली एग्जाम होती है, हूबहू ये एग्जाम उसी पैटर्न पर आधारित होती है। तो आप लोगों का Weekly Test बिल्कुल स्टार्ट हो चुकी है और आप सभी को पता है कि अभी स्कूल या कॉलेज में गर्मी की छुट्टी का मौसम पड़ा हुआ है, लेकिन jac board ने ये बहुत बड़ी अनाउंसमेंट कर दिया है कि आप अब लोगों का घर में रहने से कुछ नहीं होने वाला है। सरकार ने यह अनाउंसमेंट, पहला अनाउंसमेंट क्या है मेरे प्यारे, क्या, तो इसको ध्यान से सुनिएगा। जो भी स्टूडेंट्स, कोई भी स्टूडेंट्स अगर 30% से ज्यादा, मेरे दोस्तों मान लीजिए चलिए 30% नहीं, वो एक्चुअली बताया था 20%, यानी 20% से ज्यादा कोई भी स्टूडेंट्स अगर अनुपस्थित रहते हैं, अपने विद्यालय में अनुपस्थित रहते हैं रहते हैं तो वह स्टूडेंट्स को एग्जाम में रजिस्ट्रेशन करने समय उसको बहुत दिक्कतें होगी। याद रखिएगा 20% ऐसा कैंडिडेट है, यानी 20% अगर आप एब्सेंट करते हैं, एग्जाम्पल में मान के चल रहा हूं कि एक महीना में, एक महीना में होता है सर 24 दिन। कितना दिन मेरे प्यारे? 24 नहीं बल्कि 26 दिन होता है। क्यों? क्योंकि 4 दिन तो संडे पड़ता है। अगर मैं 26 का अगर मैं 20% निकालूं मेरे प्यारे, तो 20% हो जाती है सर, इसको काटेंगे तो 5, यानी इसको हम लोग अगर इससे डिवाइड करेंगे तो 5, यानी आपको 26 दिन में 21 दिन लगातार आपको स्कूल जाना होगा लगातार। क्या आप लोगों को ये बात आप लोगों को पता है कि इस साल 2024 के रिजल्ट में बहुत बड़ी गड़बड़ी हुई थी। सारा स्टूडेंट्स को एक एक बात को पता हुआ था, लेकिन jac board के बारे में जब इन्होंने क्वेश्चन किया, कुछ कुछ बड़े बड़े अधिकारियों ने क्वेश्चन किया, उन सभी के सामने प्रश्न प्रश्न किए कि आखिर इतना स्टूडेंट्स फेल क्यों हुए, तो उन्होंने सिर्फ एक ही रीजन बताया था कि स्टूडेंट्स जो है 30-40% से ज्यादा एब्सेंट किए थे। इन्हीं एब्सेंटों के वजह से अब स्कूल के टीचर्स, स्कूल के हेडमास्टर ने ये रीजन बताया है कि स्कूल में एडमिशन, सॉरी आपका जो एब्सेंट है, एब्सेंट की मात्रा ज़्यादा होने के कारण स्टूडेंट्स फेल हुए हैं। तो मेरे दोस्तों, आप लोग ऐसा गलती ना करें। स्कूल कॉलेज जब भी आप लोगों का खुले, कभी भी एब्सेंट करने की कोशिश ना करें। हाँ, कभी भी अगर कोई पूरा ऐसी स्थिति आ जाती है उस समय आपको घर में रहना ही पड़ेगा, तो उस समय आपको नहीं जाना है।
मतलब मान के चलिए एक महीना में आपको 20 दिन स्कूल जाना ही जाना है किसी भी हाल में, चाहे आपका कितना भी इमरजेंसी काम क्यों ना रहे, नहीं तो फिर आपके मार्क्स में बहुत बड़ी कटौती की जाएगी। तो फाइनली आप लोगों के सामने मेरे बात को लगातार सुनते रहिएगा मेरे प्यारे कि आप लोगों का एग्जाम डेट जारी कर दिया है, पर एग्जाम डेट जो जारी किया है सर, वो एग्जाम सप्ताह में एक दिन होगी। कितना दिन? सप्ताह में आप लोगों का एक दिन एग्जाम होगी और इस एग्जाम में बैठना सारा स्टूडेंट्स के लिए अनिवार्य है। अगर आप सोचेंगे कि मैं ये एग्जाम नहीं दूंगा तो बिल्कुल वो जमाना भूल जाइए। 2024 की बातें, अभी तो 2024 ही चल रही है, यानी 23 और 24 के बीच में जो सेशन चल रही थी वो जमाना आप लोग भूल जाएं। इस बार सरकार ने पूरा का पूरा ये पूरा का पूरा ये कोशिश कर रही है कि जो स्टूडेंट्स याद रखेंगे Blueprint के एग्जाम को, यानी साप्ताहिक परीक्षा में अगर अनुपस्थित यानी एब्सेंट रहते हैं तो उनके रिजल्ट बनाते समय बहुत बड़ी नंबर की कटौती किए जाएंगे। तो बिल्कुल आप लोग Blueprint के एग्जाम को देंगे। अब बात आती है सर कि Blueprint के एग्जाम कब होगी, यानी Blueprint का शेड्यूल तो जारी कर दिया है, अगर आप लोग देखना चाहेंगे तो मैं दिखा भी सकता हूं। उससे पहले मैं बताना चाहूंगा कि अगर आप कोई भी स्टूडेंट्स अगर क्लास 11 और क्लास 12 से रिलेटेड है या क्लास 10 से है तो उनके लिए Missile Classes के ऐप में और हर दिन ऑनलाइन क्लास चल रही है। जो भी स्टूडेंट्स अभी तक Missile Classes के आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड नहीं किए हैं, अभी डाउनलोड करें Missile Classes के एप्लीकेशन पे। सारा क्वेश्चन मैं बता दूंगा, याद रखिएगा। जैसे आप लोगों का कल अगर मान के चलिए Blueprint का अगर एग्जाम है तो मैं आज आप लोगों को सारा क्वेश्चन बता दूंगा कि किस टाइप का क्वेश्चन आने वाला है, सारा क्वेश्चन उसी से लड़ जाएगी। अगर यकीन नहीं होता है, अगर आपके घर के आसपास में कोई ऐसा स्टूडेंट्स है जो हमारे चैनल के माध्यम से पढ़ाई किए हैं, उनसे एक बार पूछ के देखिएगा कि मैं एग्जाम से एक दिन पहले सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया करता था या नहीं, और जो बताते थे हूबहू वही क्वेश्चन एग्जाम बोर्ड जो है छाप कर दे देते थे। यकीन नहीं होता है, पूछ के देखिएगा घर के अड़ोस पड़ोस में, ठीक है। तो आप लोगों के लिए Missile Classes बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी लाई है, जहां पे अगर आप क्लास 11 में हैं तो पूरे साल भर की तैयारी ओनली फॉर दो सौ निन्यानवे रुपए में कर सकते हैं, जो क्लास 11 का ये बैच है। अगर आप चाहते हैं सर हम क्लास 12 से रिलेटेड है तो क्लास 12 के लिए आर्ट्स का फाउंडेशन भी स्टार्ट है, जहां पे तीन सौ निन्यानवे रुपया में पूरे साल भर की जबरदस्त तरीके से आप लोग तैयारी कर सकते हैं। तो बस ऐसा अपॉर्चुनिटी, ऐसा उपहार को अपने हाथों से जाने ना दें, क्योंकि इसका फी नौ सौ निन्यानवे रुपया है। अभी कुछ दिन के लिए लिमिटेड सीट और कुछ ही समय के लिए ये आप लोग को ऑफर दिया गया है। इस ऑफर का भरपूर आप लोग फायदा उठाइए, नहीं तो फिर ये नौ सौ निन्यानवे रुपया हो जाएगी। सुबह शाम दोनों टाइम ऑनलाइन क्लास चलती है, इस ऑनलाइन क्लास का आनंद लीजिए। और वादा करता हूं इस बात का, जो चीज यहाँ पे पढ़ाई जाएगी इस कोर्स में, जो भी चीज आप लोगों को पढ़ाई जाएगी, इससे बेटर पूरे झारखंड में आपको कहीं नहीं मिलेगी इतना कम फी में। पढ़ाने का जो तरीका होता है, सबसे पहले चैप्टर को समझाया जाता है, फिर ऑब्जेक्टिव बताया जाता है, फिर आप लोगों का सब्जेक्टिव क्वेश्चन बताया जाता है। इतना सारी चीजें आप लोगों को ओनली फॉर तीन सौ निन्यानवे रुपया पे करना है और पूरे साल भर रगड़ के क्लास होती है सातों दिन, तीन सौ पैंसठ दिन में तीन सौ पैंसठ दिन यहाँ पे क्लासेस हो रही है। तो लेट ना करें, जल्दी से ज्वाइन करने की कोशिश करें। कोई दिक्कत होगी नीचे जो नंबर दिया गया है इस नंबर के माध्यम से आप लोग हमारे सामने व्हाट्सएप करके हमारे टीम के साथ चैट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक Whatsapp Group बनाएगा, उस Whatsapp Group को बिल्कुल ज्वाइन कर लेंगे। तो मैं बात कर रहा था आप लोगों का एग्जाम पैटर्न के रिकॉर्डिंग। तो मेरे दोस्तों एग्जाम पैटर्न आप लोगों का देखिए, अभी जो मैं बात कर रहा हूं ये हमारा जो है, ये हमारा एग्जाम पैटर्न जो है बिल्कुल 9 से 12 के बीच में बता रहा हूं, ठीक है। 9 और 12 के बीच में जो आप लोगों का एग्जाम पैटर्न है, साप्ताहिक जो परीक्षा है, पहले आप लोगों को ऑब्जेक्टिव होगी जिसे हम लोग बोलते हैं सर एमसीक्यू। ओके, याद रखिएगा मेरे दोस्तों, पहले एमसीक्यू होगी, 16 क्वेश्चन होगा, जो एक क्वेश्चन आप लोगों को ढाई मार्क्स का मिलेगी, यानी याद रखिएगा टोटल आप लोगों को 40 मार्क्स का एग्जाम होगा। यानी क्लास 9 से लेकर क्लास 12 के बीच में जो भी छात्र छात्राएं हैं उनका एग्जाम जो है स्टार्टिंग पॉइंट में पूरा का पूरा ऑब्जेक्टिव होगी। लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा है सर ये बात कि एग्जाम पैटर्न तो मुझे पता चल ही जाएगा, आज हो कल हो पता चल ही जाएगा, लेकिन सर हमारे एग्जाम कब से स्टार्ट हो रही है, ये बात, ये मुद्दा बहुत इंपॉर्टेंट है। तो याद रखिएगा 3-4 सप्ताह तक आप लोगों का सिर्फ और सिर्फ ऑब्जेक्टिव पूछी जाएगी, जिसमें आप लोगों का 16 क्वेश्चन होगा, 16 क्वेश्चन में से आपको 16 क्वेश्चन का आंसर देना अनिवार्य होगी। ओके, एक क्वेश्चन ढाई मार्क्स का, और ये क्वेश्चन का जो भी मार्क्स आएगी ये मार्क्स आपका इंक्लूडेड होगी कहां पे, जब आपका फाइनल एग्जाम होगी, जो 20 मार्क्स का आपका प्रैक्टिकल का एग्जाम होगा, उस समय यही मार्क्स को देखकर आपका रिजल्ट तैयार किया जाता है 20 मार्क्स वाला। ठीक है, ये बात को आप लोगों को ध्यान रखना है। अब बात करते हैं सर हम लोग मुद्दे पे कि आखिर हम लोग का एग्जाम कब से होगी। तो अनुमानित डेट है मेरे प्यारे 22 जुलाई से। क्या याद रखिएगा, सॉरी अभी जो चल रहा है हम लोग का 22 मई, यानी आप लोगों को बताया गया है कि 22 मई से आप लोगों का क्लासेस, सॉरी आप लोगों का एग्जाम जो है शेड्यूल स्टार्ट हो जाएगी। आज तो हम लोगों का लग रहा है मेरे प्यारे कि 18-19 तारीख हो ही गया है। अब आप लोगों के एक दो दिन के बाद आप लोगों का Blueprint का एग्जाम स्टार्ट हो जाएगी। Blueprint के एग्जाम के रिगार्डिंग जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगी, साथ ही साथ आप लोगों का एग्जाम से पहले अगर एग्जाम पेपर देखना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप लोग तैयार रहिएगा, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो 22 जुलाई, 22 जून को अगर नहीं हुई है तो इसी मंथ के एंड पोजीशन में आप लोगों का एग्जाम स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन एग्जाम में आप लोगों को यह भी पता होना चाहिए कि पहला दिन हमारा कौन सा विषय का एग्जाम होगी। तो ये जो आप लोगों का पहला दिन कौन सा विषय का एग्जाम होगी, ये स्कूल, याद रखिएगा मेरे दोस्त, ये स्कूल या आपका कॉलेज, कॉलेज वाले आपको बता देंगे कि आपका एग्जाम में जो कल एग्जाम है वो कौन सा सब्जेक्ट का होने वाला है। और ये एग्जाम बोर्ड पे नहीं लिखे जाते हैं, ये एग्जाम हूबहू jac board प्रोवाइड करती है एक पेज में, एक लिस्ट में, जो सारे स्टूडेंट्स को वितरित किया जाता है, सारे स्टूडेंट को आवंटन किए जाते हैं। ओके, तो यहाँ पे आप लोगों का मैं बताया हूं, आप लोगों का Blueprint के एग्जाम के अकॉर्डिंग जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगी सारे इंपॉर्टेंट इसमें बताई जाएगी। जितना ज्यादा हो सके एकदम कोरोना वायरस की तरह इस वीडियो को शेयर करें ताकि हर एक स्टूडेंट्स के पास ये वीडियो पहुंचे और Blueprint के एग्जाम को देकर अपने स्ट्रांग कर सकते हैं अपनी तैयारी को। साथ ही साथ Missile Classes के आपको डाउनलोड करके प्ले स्टोर से आप अच्छी तरह से अच्छा खासा तैयारी करके आप इजीली से 80-90 मार्क्स ला सकते हैं। चलिए मिलते हैं इसी तरह से नेक्स्ट अपडेट के साथ।